नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस video में आपको बताएंगे कि 25 अक्टूबर दिन बुधवार के लिए आपका शुभ अंक और शुभ रंग कौन सा है। आप दोस्तों शुभ अंक और शुभ रंग के माध्यम से अपना पूरा दिन शुभ और व्यवस्थित लाभदायक बना सकते हैं, क्योंकि ये दोस्तों शुभ अंक और शुभ रंग आपको हम ank jyotish के माध्यम से आपको बताएंगे, जो कि ग्रहों के गोचर स्थिति बदलने और नक्षत्रों की स्थिति की गणना करके ये शुभ अंक और शुभ रंग निकाले जाते हैं। और दोस्तों ये मूलांक के आधार पर आपको शुभ रंग और शुभ अंक बताएंगे। इसका प्रयोग करके आप अपने business में, किसी व्यापार में या आप अपने नौकरी के क्षेत्र में अपार सफलताएं प्राप्त कर सकते हैं। आप किसी यात्रा में जा रहे हैं, किसी इंटरव्यू में जा रहे हैं, परीक्षा देने जा रहे हैं, खेल कूद में जा रहे हैं, तो आपको वहाँ सफलता अवश्य मिलेगी, क्योंकि ये दोस्तों नक्षत्रों और ग्रहों के आशीर्वाद से शुभ अंक और शुभ रंग ank jyotish के माध्यम से निकलता है और ये आपके मूलांक के हिसाब से होगा। तो ये अपना करके आप अपना भाग्य और चमका सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको मूलांक आधारित अभी थोड़ी देर में बताऊंगा कि आपका शुभ अंक और शुभ रंग कौन सा है। साथ ही ये भी बताएंगे किस तरह से आप थोड़ा सा इसका यूज करके आप अत्यधिक धन लाभ अर्जित कर सकते हैं, यश प्रतिष्ठा अर्जित कर सकते हैं और अपनी पारिवारिक स्थिति अच्छी कर सकते हैं। जो भी आपको परेशानियां, दुख दर्द है, उसमें आप कमी कर सकते हैं और उनसे पार पा सकते हैं। आपका जीवन सफल हो सकता है। तो दोस्तों ये शुभ अंक और शुभ रंग बताने के लिए आपको अपना मूलांक पता होना चाहिए। दोस्तों बहुत से लोग मूलांक को समझते होंगे कि अपना मूलांक निकाल चुके होंगे, लेकिन जो लोग नए या नहीं समझ पा रहे हैं मूलांक कैसे निकाला जाता है, उनके लिए बता देता हूँ कि मूलांक निकालने के लिए आपको अपनी जन्मतिथि मालूम होनी चाहिए। दोस्तों जन्मतिथि मान लीजिए कि आपकी 29 अगस्त 1996 है। तो दोस्तों ये जो तारीख 29 अगस्त आई, इसमें तारीख है उनतीस ट्वेंटी नाइन। तो दोस्तों ये इस 29 के माध्यम से आपको अपना मूलांक निकालना होगा। दोस्तों मूलांक हमेशा 1 से 9 के बीच में होता है और इसमें आपकी जन्मतिथि मान लीजिए कि पड़ रहे 29, तो आपको ये 29 में जो दो संख्याएं हैं, 2 और 9, इनको आपस में जोड़ना पड़ेगा। इन दोनों को आपस में जोड़िएगा तो 2 और 9 निकल करके आएगा जोड़ 11।
अब फिर दोस्तों इसमें मूलांक एक से नौ से ऊपर की यह संख्या ग्यारह आ रही है, इसलिए आपको फिर से इन दोनों अंकों को जोड़ना पड़ेगा। ग्यारह के एक और एक, तो दोनों को जोड़ेंगे तो आ जाएगा दो। इस तरह से उनतीस तारीख वालों का मूलांक होगा दो। इसी तरह से आप अपनी जन्मतिथि के हिसाब से अपना मूलांक निकाल सकते हैं और अपना मूलांक जब निकल आए उसके हिसाब से आप इस video में मैं बता रहा हूँ कि आपका शुभ अंक और शुभ रंग कौन सा है 25 October 2023 दिन बुधवार के लिए। और दोस्तों ये शुभ अंक और शुभ रंग मूलांक के हिसाब से रोज़ अलग-अलग होता है, इसलिए आपको रोज़ इस video में और हमारे इस चैनल में आपको रोज़ बताया जाएगा कि किस दिन के लिए कौन सा शुभ अंक और शुभ रंग है। दोस्तों मूलांक एक वालों का शुभ अंक है पंद्रह, शुभ रंग है गुलाबी। और मूलांक दो वालों के लिए शुभ अंक है उन्नीस, नाइनटीन, शुभ रंग बैंगनी। मूलांक तीन वालों के लिए शुभ अंक इक्कीस, शुभ रंग लाल, रेड। मूलांक चार वालों के लिए शुभ अंक है ग्यारह, इलेवन, शुभ रंग है भूरा। मूलांक पाँच वालों के लिए शुभ अंक है दस, टेन, शुभ रंग ग्रे। मूलांक छः वालों के लिए शुभ अंक है उन्नीस और शुभ रंग है नारंगी। मूलांक सात वालों के लिए शुभ अंक है उनतीस, ट्वेंटी नाइन और शुभ रंग है सफ़ेद, वाइट। मूलांक आठ वालों के लिए शुभ अंक छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स और शुभ रंग नीला यानी कि ब्लू। इसी तरह से मूलांक नौ वालों के लिए शुभ अंक है इकतीस, थर्टी वन और शुभ रंग केसरिया। दोस्तों अब थोड़ा बता देते हैं कि ये शुभ अंक और शुभ रंग का प्रयोग किस तरह से करें। तो दोस्तों शुभ अंक का प्रयोग करने के लिए आप मान लीजिए कि शुभ अंक आपका निकल कर के आ रहा है अट्ठारह, तो आप इस अट्ठारह अंक को अपने साथ में रखना है। जैसे कि आप अपने पास में अठारह रुपये रख लीजिए, अलग-अलग नोट्स में मिला करके संख्या अठारह होनी चाहिए, या अठारह सिक्के रख लें, उनकी वैल्यू अठारह हो। इसके अलावा कोई भी ऐसी चीज़ हो जो आपके शुभ अंक के बराबर बैठ रही हो, उसको अपने साथ रखें। इस, इसके अलावा आप इन शुभ अंकों का प्रयोग यदि इन सिक्कों के और रुपयों के माध्यम से नहीं कर पा रहे हैं तो आपके घर में कोई भी अनाज हो, गेहूँ हो, चावल हो, दाल हो, आप इनके दाने जितने शुभ अंक हैं उनको गिन करके आप अपने पॉकेट, जेब, पर्स, रुमाल, बैग कहीं भी आप रख लें तो ये आपके शुभ अंक पूरे दिन आपका भाग्य बदलते रहेंगे, आपका भाग्य हमेशा साथ में रहेगा। इसके अलावा आप किसी भी रूप में इन अंकों का प्रयोग करके अपने साथ रख सकते हैं। इनमें से दोस्तों कोई भी चीज़ अवेलेबल नहीं है तो आप एक सादे कागज़ पर अपना शुभ अंक लिखिए और अपनी जेब, पॉकेट, पर्स में रख लीजिएगा। इसके अलावा आप अपने व्यापार के क्षेत्र में यदि हैं तो आप वहाँ पर इसी शुभ अंक के बराबर कोई पहला अपना व्यवसाय आरंभ करें, वो चाहे पैसे से हो, चाहे उसकी संख्या में हो, गणना में हो, तो और बेहतर रहेगा। जैसे कि शेयर बाज़ार में ट्रेडिंग करते हैं तो जिस तरह से आपका शुभ अंक जो निकल करके आ रहा है, जैसे मान लीजिए अठारह है तो आप अठारह क्वांटिटी किसी शेयर की खरीद या बेच करके चलें तो उसमें आपको असीम सफलताएँ मिलेंगी। या अमाउंट को अठारह सौ, अठारह हज़ार, अठारह लाख इस तरह से इन्वेस्टमेंट करके आप अपनी शुरुआत करें तो उसमें आपको अवश्य लाभ मिलेगा, क्योंकि ये आपका मूलांक आधारित ये शुभ अंक है। ये हमेशा नक्षत्रों और ग्रहों का आपके साथ में आशीर्वाद है। दोस्तों इसी तरह से आप शुभ रंग का भी प्रयोग अवश्य करें। जैसे कि मान लीजिए कि आपका शुभ रंग है नीला, तो दोस्तों आप अपने नीले colour को अपने साथ में रखें। आप शर्ट पैंट उस colour का यूज कर सकते हैं, टाई यूज कर सकते हैं, आपकी रुमाल हो उस colour के आप उसको यूज कर सकते हैं। महिलाएँ साड़ी सूट हो उनका, नेल पॉलिश हो, हेयर क्लिप हो, उनका बैग हो, पर्स हो, कुछ भी हो, आपका शुभ रंग का यदि अपने साथ में प्रयोग करके रखेंगे तो आपको हमेशा आपका भाग्य आपके साथ में बना रहेगा। और इस तरह से यदि इनमें से कोई चीज़ आपके साथ में नहीं अवेलेबल है शुभ रंग रखने के लिए नीले को, तो आप अपने नीले, आपका जो भी शुभ रंग है तो आप उस शुभ रंग को एक सादे कागज़ पर लिखिए और अपनी पॉकेट में, जेब में, पर्स में अपने साथ में रखिए। ये आपको दोस्तों हमेशा आपके भाग्य को चमकाते रहेंगे। तो इस तरह से आप दोनों शुभ अंक और शुभ रंग को अपने साथ में रखिए और आप अपने कार्य क्षेत्र में असीम सफलताएँ प्राप्त करिए। आप इसका प्रयोग करके देखिए, आपको खुद इसमें पॉजिटिविटी महसूस होगी। जिस तरह से आप अपने घर से किसी कार्य के लिए निकलते हैं तो सबसे पहले बड़ों का आशीर्वाद लेते हैं, इष्ट देवताओं का पूजन हवन करके उनका आशीर्वाद लेते हैं कि हमारा कार्य बने। इसी तरह से दोस्तों ये ग्रहों नक्षत्रों का ank jyotish के माध्यम से शुभ अंक और शुभ रंग निकलता है और ये आपके मूलांक के आधार पर होता है और ये रोज़ आपके मूलांक के आधार पर अलग-अलग शुभ रंग और शुभ अंक निकलते हैं। इनका आप प्रयोग करें तो आपके जो भी कार्य हैं वो अवश्य सफल होंगे। तो दोस्तों ये जानकारी और ये video आपको अगर अच्छी लगी हो तो हमारे video को अवश्य लाइक करें, शेयर भी करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। मेरी तरफ से आप सभी का 25 October 2023 दिन बुधवार काफ़ी शुभ हो, मंगलमय हो, लाभकारी हो, ये हमारी हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।